हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं तो अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। आइए स्टार्ट करते हैं। आज हमारा सब्जेक्ट है company law, और company law का ये हमारा लेक्चर थर्ड है। कौन सा लेक्चर है? थर्ड है। फर्स्ट लेक्चर में हमने हंड्रेड क्वेश्चन दिया और सेकंड लेक्चर में भी हंड्रेड क्वेश्चन दिया, लेकिन ये थर्ड लेक्चर में केवल फिफ्टी क्वेश्चन अर्थात पचास क्वेश्चन। इस तरह कुल मिला के आपको company law फर्स्ट पेपर का पचास, दो सौ पचास क्वेश्चन दिए गए हैं। ठीक है, तो आप इसे ध्यान से पढ़ लीजिएगा, बार बार रिपीट कर लीजिएगा, ताकि कुछ क्वेश्चन इसमें से आपको मिल जाए एग्जाम में और काफ़ी हेल्पफुल हो। ठीक है, इसी तरह दो ढाई सौ क्वेश्चन आपका सेकंड पेपर company law का जो छूट गया है, जहां मेंबर्स ऑफ कंपनी पार्ट <clears throat> जो मेंबर्स हैं और डायरेक्टर्स से शुरू होता है वो सेकंड पार्ट, वो उसका भी जल्दी मैं बनाऊंगा। फिलहाल अभी फर्स्ट पार्ट देखिए। ठीक है, तो जल्दी से तैयार हो जाइए और वीडियो को अपने फ्रेंडों में थोड़ा शेयर भी कर दीजिएगा और उसके बाद देखना स्टार्ट कर लीजिएगा। और एक बार और मैं कहना चाहूँगा कि जो भी हमारे चैनल पर नए हैं और इस हमारे एमसीक्यू क्वेश्चन को देख रहे हैं तो इसे बहुत बारीकी और ध्यान से बनाया गया है। फिर भी एक आध क्वेश्चन आपका कुछ आंसर सही नहीं लगे तो उसे अपने बुक से रीड कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, मैच कर लीजिएगा। ठीक है ना? ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि एक कंपनी, एक कंपनी अंश पूंजी वाली कंपनी, अंश पूंजी वाली कंपनी की पूंजी को एक निश्चित रकम के हिस्सों में विभाजित किया जाता है। कह रहा है कि एक अंश पूंजी वाली कंपनी की पूंजी को छोटे छोटे टुकड़ों या हिस्सों में विभाजित किया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? भाई उसे अंश कहा जाता है, क्योंकि अंश का मतलब होता है हिस्सा या भाग, अर्थात जो छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित हो। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि किस धारा, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन हमारा दूसरा कह रहा है कि किस धारा के अंतर्गत या किस धारा के अनुसार अंश चल संपत्ति होते हैं जो कंपनी के अंतर्नियम में दी हुई विधियों के अनुसार हस्तांतरित होते हैं। यह बात किस सेक्शन के अंतर्गत कही गई है? तो आपसे बता दें सेक्शन 44। ये सब एग्जैक्ट याद रखे रहिएगा। ठीक है, ये बहुत बड़ा नहीं होगा, छोटा ही लेक्चर होगा, फटाफट इसको देख लीजिएगा। यदि स्पीड स्लो लगे तो थोड़ा सा स्पीड अपने फास्ट कर लीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थर्ड हमारा क्वेश्चन कह रहा है, थर्ड क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि जिस पूंजी से कंपनी की रजिस्ट्री की जाती है, मतलब जिस पूंजी से कंपनी का रजिस्ट्रेशन कराया जाता है उसे कौन सी पूंजी कहा जाता है? अधिकृत पूंजी, प्रमंडल पूंजी, जमा पूंजी, सब। तो सही ऑप्शन है अधिकृत पूंजी। सेकंड हमारा क्वेश्चन है कि पूंजी का वह भाग जो जनता द्वारा ले लिया जाता है, मतलब कि पूंजी का वह भाग जिसे पब्लिक ले लेती है अर्थात खरीद लेती है, उसे कौन सी पूंजी कहा जाता है? आवंटित पूंजी, प्रार्थित पूंजी, निर्मित पूंजी और ये सभी। तो सही ऑप्शन इसका आपका है प्रार्थित पूंजी। ठीक है, मैंने सब्सक्राइब कैपिटल।
अगला है फाइव नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मांगी गई पूंजी का वह भाग, मांगी गई पूंजी का वह भाग जो अंशधारियों द्वारा भुगतान कर दिया जाता है उसे कौन सी पूंजी की जा, कही जाती है? आवंटित पूंजी, प्रार्थित पूंजी, निर्गमित पूंजी, चुकता पूंजी। बताइए फटाफट कौन सा ऑप्शन होगा? तो उसे चुकता पूंजी, पेडअप कैपिटल कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है अंशधारी होता है। भाई अंशधारी क्या होता है? कंपनी का मालिक, कंपनी का सदस्य, कंपनी का संचालक, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन क्या होगा जल्दी से बताइए। तो इसका ऑप्शन होगा वो कंपनी का एक मेंबर होता है, सदस्य होता है। अब देखिएगा इस क्वेश्चन में बहुत ही बारीकी दो आंसर दिख रहे हैं, कंपनी का मालिक और कंपनी का सदस्य। बहुत लोग मालिक पे भी लगा देंगे, बहुत लोग सदस्य पे। ये तो सही है कि अंशधारी कंपनी का स्वामी होता है, लेकिन चूंकि यहाँ नज़दीकी आंसर को देखते हुए कंपनी का सदस्य माना जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा कि सेवेंथ नंबर, आधा इधर गया है आधा उधर गया है। कह रहा है कि ऐसे किसी अंश का विमोचन नहीं किया जाएगा जो, मतलब किस अंश का विमोचन नहीं किया जाएगा जो चुकता ना हो, चुकता हो, पूर्वाधिकार हो, इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी बताइए इसका आंसर कौन सा होगा? इसका सही आंसर होगा चुकता न हो, अर्थात पेडअप न हो, उसका विमोचन नहीं किया जा सकता। ठीक है, अगला है आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कंपनी में मताधिकार प्राप्त होता है। कंपनी में वोट देने का अधिकार प्राप्त होता है। मताधिकार कब प्राप्त होता है, किसको प्राप्त होता है? पूर्वाधिकार अंशधारियों को, समता अंशधारियों को, दोनों को, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन इसका बताइए जल्दी से कौन सा होगा? इसका सही ऑप्शन होगा समता अंशधारियों को मताधिकार का अधिकार प्राप्त होता है। फिर अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कंपनी का समामेलन कराते समय, कंपनी का समामेलन माने रजिस्ट्रेशन कराते समय उस राज्य के रजिस्ट्रार के पास प्रलेख प्रस्तुत किए जाते हैं जहां, कहां वो डॉक्यूमेंट प्रस्तुत किए जाते हैं? जहां कंपनी का पंजीकृत कार्यालय रहेगा, कंपनी का प्रबंधक रहेंगे, व्यवसाय चलेगा, अंशधारी रहेंगे। सही ऑप्शन बताइए इसमें से कौन सा होगा? इसमें से सही ऑप्शन होगा कि वहां पर डॉक्यूमेंट दिया जाता है जहां कंपनी का पंजीकृत कार्यालय रहेगा। ऑप्शन ए सही है। दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक सार्वजनिक कंपनी अपना व्यापार अर्थात कारोबार स्टार्ट कर सकती है। एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी अपना कारोबार तभी स्टार्ट करती है जब उसे व्यवसाय प्रमाण करने, प्रारंभ करने का प्रमाण पत्र मिल जाए। लेकिन यहीं एक निजी कंपनी होगी तो रजिस्ट्रेशन के बाद ही अपना बिजनेस स्टार्ट कर दी, वो पिछले लेक्चर में मैं बताया। ठीक है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन आ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन कंपनी तालिका एफ का प्रयोग करती है? ये भी आपको जनरल क्वेश्चन है। तो एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, सार्वजनिक सीमित दायित्व वाली कंपनी है, वो अपना टेबल एफ का प्रयोग कर सकती है। क्यों? क्योंकि वो अंतर्नियम के जगह पे टेबल एफ का यूज करती है। ठीक है, बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन पूर्वव्यापी प्रभाव से परिवर्तित किया जा सकता है? पूर्वव्यापी प्रभाव से।
किसको पूर्वव्यापी प्रभाव से परिवर्तित किया जा सकता है? तो एक ही चीज़ है, अंतर नियम जो होता है इसको पूर्वव्यापी प्रभाव से परिवर्तित किया जाता है, माने इसमें परिवर्तन करना थोड़ा सरल होता है, लेकिन पार्षद सीमा में नियम में परिवर्तन करना इतना सरल नहीं होता है। तो सही ऑप्शन इसका बी होगा, पार्षद अंतर नियम। अगला कह रहा है कि प्रलेख मतलब वह प्रलेख जो जनता को अंशों के अभिदान के लिए आमंत्रित करता है कहलाता है। वो कौन सा प्रलेख है जन, जो जनता को अंशों के अभिदान के लिए आमंत्रित करता है? पार्षद सीमा नियम, अंतर नियम, प्रविवरण, स्थापन विवरण, बताइए कौन सा होगा इसमें? तो इसका सही ऑप्शन होगा प्रविवरण। यही है जो अंशों के अभिदान के लिए आमंत्रित करता है। चौदह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि प्रविवरण वह प्रलेख है। बताइए प्रविवरण कौन सा प्रलेख है भाई? तो प्रविवरण वह प्रलेख है जो अंशों के अभिदान के लिए जनता को आमंत्रित करता है, बिल्कुल सही। ऋण पत्रों के अभिदान के लिए जनता को आमंत्रित करता है, बिल्कुल सही। प्रविवरण में दोनों होता है। अंशों को खरीदने के लिए जनता को आमंत्रित करता है, ये भी सही है। तो उपयुक्त तीनों सही है, तो ऑप्शन डी सही होगा। अगला पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कंपनी के पंजीकरण की तिथि से प्रविवरण को निर्गमित कर देना चाहिए। मतलब जब कंपनी का रजिस्ट्रेशन होता है उस तारीख से प्रविवरण को कितने दिन के अंदर भाई जारी कर देना चाहिए? तो उसका सही ऑप्शन है, देखिए उलट गया है ये ऑप्शन बी, उलट नहीं गया, ये वाला क्वेश्चन सही है। तो अब नब्बे दिन होगा, ठीक है, कितना दिन होगा? नब्बे दिन। ठीक इसी तरह ऑप्शन बी सही था। एक सीमित कंपनी के प्रविवरण की, एक सीमित कंपनी के प्रविवरण की विशेष सामग्री को स्वीकृत किया जाना चाहिए। माने एक सीमित दायित्व वाली कंपनी के प्रविवरण की विशेष सामग्री को स्वीकृत किया जाना चाहिए। किसके द्वारा? कंपनी के रजिस्ट्रार द्वारा, मर्चेंट बैंकर द्वारा, स्टॉक एक्सचेंज द्वारा जहां अंशों का सूचीयन हो, और सेबी द्वारा। बताइए फटाफट कौन सा आंसर होगा इसमें? सोलह का, सोलह का सही ऑप्शन है कि कंपनी का रजिस्ट्रार जो होता है वो उसकी स्वीकृत, स्वीकृति देता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अंशों के प्रार्थना पत्र पर प्राप्त धनराशि जमा करना चाहिए। जब अंशों को प्रार्थना पत्र आवेदन मिलता है तो उस धनराशि को कहाँ जमा करना चाहिए? सेबी के पास, कि कंपनी के बैंक खाते में, या किसी अनुसूचित बैंक में, इसके लिए खोले गए विशेष खाते में, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन इसमें से होगा आपका किसी अनुसूचित बैंक में। फिर कह रहा है निम्नलिखित में से किस प्रलेख में कंपनी नियमन या विनियमन रहता है? किस प्रलेख में कंपनी नियमन व विनियमन रहता है? पार्श्व सीमा नियम, अंतर नियम, प्रविवरण, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन क्या होगा? तो सही ऑप्शन होगा कंपनी का पार्श्व सीमा नियम। उन्नीस नंबर में कह रहा है कि कंपनी के लेनदारों को जानकारी होना चाहिए। किसकी जानकारी होनी चाहिए भाई? तो स्पष्ट है, सीमा नियम, अंतर नियम किसकी होनी चाहिए? तो सही ऑप्शन इसका है कि दोनों को जानकारी होनी चाहिए। अगला है अंतर नियम में परिवर्तन किया जा सकता है। बताइए अंतर नियम में परिवर्तन कैसे किया जा सकता है? सिंपल सा है, विशेष प्रस्ताव होता है, साधारण सभा में विशेष प्रस्ताव द्वारा ही अंतर नियम में परिवर्तन किया जा सकता है।
अगला है कि एक कंपनी की पूंजी घटाई जा सकती है। एक कंपनी की पूंजी किस कंडीशन में घटाई जा सकती है, उसके लिए विशेष प्रस्ताव पारित करना पड़ेगा और न्यायालय की स्वीकृति लेनी पड़ेगी, तभी किया जा सकता है। और 22 नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया गया है कि कंपनी अधिनियम का तालिका एफ संबंधित है। ये कह रहा है कि तालिका एफ किससे संबंधित है, तो ये पार्षद अंतर नियम मॉडल से संबंधित है। ये भी पब्लिक कंपनी के लिए संदर्भ में। तेईस नंबर कह रहा है कि अंतर नियम संबंध स्थापित करता है। जो पार्षद अंतर नियम होता है वो किसके बीच संबंध स्थापित करता है? कंपनी और सदस्य के बीच, कंपनी और बाहरी व्यक्ति के बीच, कंपनी सदस्य और इसके सदस्यों से आपस में, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन तेईस का क्या होगा? कंपनी और सदस्यों से तथा सदस्यों से आपस में। फिर वहीं पे है कि एक जब कोई कंपनी अपने अधिकारों से बाहर कोई ऋण देती है, वो गलत लिखा है, देसी लिखा है, वो देती है, तो ऐसे कंडीशन में वह होता है। क्या होता है भाई? जब कोई कंपनी अपने अधिकारों से बाहर कर्जा देती है तो वह क्या होता है? वैध होता है? नहीं होता है, व्यर्थ होता है। देखिए उलट गया है ऑप्शन, ये वाला इधर होना चाहिए, ये वाला उधर होना चाहिए, तो सही ऑप्शन क्या है? व्यर्थ होता है। बाईस नंबर में कह रहा है कि ऐसे ऋण पत्र जिनका हस्तांतरण केवल सुपुर्दगी द्वारा होता है, सुपुर्दगी मात्र मतलब शीघ्र भुगतान करने के लिए होता है, वो कौन सा ऑप्शन होगा? वाहक ऋण पत्र। फिर यहीं पे कह रहा है कि कंपनी अपनी साधारण सभा द्वारा, कंपनी अपनी साधारण सभा द्वारा ऋण लेने के अधिकारों पर प्रतिबंध लगा सकती है। ये किसके द्वारा होता है? कंपनी सचिव, संचालक मंडल, जन, कंपनी के मैनेजर, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन छब्बीस का क्या दिख रहा है? संचालक मंडल द्वारा ही अधिकारों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। अगला है सत्ताईस नंबर में कि कंपनी के ऋण पत्रधारी कौन होते हैं, तो ये जनरल क्वेश्चन है, कंपनी के लेनदार माने जाते हैं। अगला है कि उन ऋण पत्रों को क्या कहा जाता है जो कंपनी की संपत्ति पर प्रभार निर्मित करते हैं। उन ऋण पत्रों को क्या कहा जाता है जो कंपनी की संपत्ति पर प्रभार निर्मित कर, निर्मित करते हैं। सही ऑप्शन इसमें है पंजीकृत ऋण पत्र, वाहक ऋण पत्र, जमानती ऋण पत्र, साधारण ऋण पत्र। जल्दी से बताइए इसका अट्ठाईस का आंसर क्या होगा। अट्ठाईस का सही ऑप्शन होगा जमानती ऋण पत्र। ठीक है, अगला है उनतीस नंबर में कि उन ऋण पत्रों को क्या कहते हैं जिनका हस्तांतरण केवल सुपुर्दगी मात्र होता है। ये तो बिल्कुल क्वेश्चन क्वेश्चन है, वाहक ऋण पत्र है, बहुत सिंपल है। अगला है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन कंपनी में लाभांश पाने का अधिकारी नहीं होता है। तो आपसे मैं बता दूं, ऋण पत्रधारी होता है वो कंपनी में लाभांश पाने का अधिकारी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि वो ब्याज पाता है। अगला इकतीस नंबर है कि ऋण पत्रधारियों के प्रतिफल की दर होती है, जो डिबेंचर होल्डर्स होते हैं उनको जो इंटरेस्ट मिलता है उनका ब्याज जो मिलता है वो निश्चित होता है, ठीक है, अंशधारियों में ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अगला है कि ऋण पत्र को कंपनी अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत परिभाषित किया गया? डिबेंचर को कंपनी एक्ट के अंतर्गत किस सेक्शन में परिभाषित किया गया है? तो बत्तीस नंबर का सही ऑप्शन होगा कि धारा दो तीस में किया गया, ऑप्शन सी सही है। प्रविवरण छापना आवश्यक है, बताइए प्रविवरण छापना किस कंपनी के लिए आवश्यक है? प्रत्येक कंपनी के लिए, निजी कंपनी के लिए, सार्वजनिक कंपनी के लिए, सभी। सोचिए बताइए कौन सा ऑप्शन होगा इसमें। प्रविवरण छापना किसके लिए आवश्यक है? एक पब्लिक कंपनी के लिए एकदम कंपलसरी है, छापना ही छापना है भाई। प्रविवरण निर्गमित न करने की दशा में बनाया जाता है। प्रविवरण निर्गमित न करने की दशा में क्या बनाया जाता है? सीमा नियम बनाया जाता है, अंतर नियम बनाया जाता है, स्थापन विवरण, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन क्या होगा? सही ऑप्शन है स्थापन विवरण बनाया जाता है। अगला है पार्षद सीमा नियम में दर्शाई गई पूंजी होती है। पार्षद सीमा नियम में जो पूंजी दर्शाई जाती है वो कौन सी पूंजी होती है? वो अधिकृत पूंजी होती है, ठीक है। अगला है अस्थायी पूंजी का प्रयोग किया जाता है किस कार्य के लिए? भूमि क्रय करने के लिए, यंत्र खरीदने के लिए, भवन खरीदने के लिए, सब काम के लिए किया जाता है अस्थायी पूंजी का प्रयोग। सैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अंशधारी होते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, अंशधारी कंपनी के स्वामी होते हैं, यहाँ पे सदस्य का ऑप्शन नहीं दिया है। एक क्वेश्चन था इसी में, लेकिन वहाँ पे ऑप्शन उलट दिया था, स्टार्टिंग में ही था, यहाँ स्वामी होगा। फिर वहीं पे कह रहा है कि निजी कंपनी अपने नाम के साथ प्रयोग करती है। निजी, निजी कंपनी जानते ही हैं प्राइवेट लिमिटेड शब्द का प्रयोग करती है, वही पब्लिक कंपनी होगी तो ऐसा नहीं करेगी। फिर पूछ रहा है कि अंश पूंजी के प्रकार है, अंश पूंजी कितने टाइप की होती है? अंश पूंजी, निर्गमित पूंजी, अंकित पूंजी, प्राथमिक पूंजी, इनमें से सब, और भी कई प्रकार की होती है, ये सब होगा। फिर कह रहा है कि स्कंदधारी होता है, बताइए स्कंदधारी भाई कौन होता है? यह पूर्णदत्त अंश का स्वामी होता है। एग्जैक्ट याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इकतालीस नंबर में कह रहा है कि अंशों को निर्मित किया जा सकता है। देखिए ये बहुत टिपिकल क्वेश्चन है। यदि क्वेश्चन में आपका ऐसे दे रहा है तो ये समझिएगा कि एक क्वेश्चन कंपनी एक्ट उन्नीस सौ छप्पन के अकॉर्डिंग पूछा गया है, उसके आधार पर इसका आंसर होगा डी। लेकिन यहीं पे कुछ उलट फेर कर दिया होगा तो ये आपको मैं बता दूं, जो कंपनी अधिनियम 2013 बना तो उसमें एक कंपनी अपने अंशों का निर्गमन सममूल्य और प्रीमियम पर कर सकती है, छूट पर कभी नहीं करती है, ठीक है ना। ये नया नया रूल है। और पिछले यदि इस तरह के क्वेश्चन होंगे तो इसमें से उपयुक्त सभी होगा, और यदि इसमें कुछ उलटफेर किया रहेगा और कंपनी एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग पूछा रहेगा तो सममूल्य और प्रीमियम होगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा।
अगला कह रहा है कि एक कंपनी का पूर्णकालिक सचिव नियुक्त किया जा सकता है जो एक कंपनी का पूर्णकालिक सदस्य वही नियुक्त हो, हो सकता है जो आई सी एस आई संस्था का सदस्य हो, माने भारतीय सचिव संस्थान का सदस्य हो, माने institute of company secretary of India का मेंबर्स हो। ठीक है, अगला है कि शोधनीय पूर्वाधिकार अंशों का शोधन तभी हो सकता है जब वो अंश क्या हो, पूर्ण दत्त हो, माने फुली पेड अप हो। चौवालीस नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि बोनस अंश का अर्थ उन अंशों से है जिन्हें निर्मित किया जाता है। बोनस अंश से से उन अंशों से किनको निर्मित किया जाता है, केवल वर्तमान समता अंशधारियों को। फिर यहीं पे कह रहा है कि अधिलाभांश माने बोनस शेयर का आशय उस अंश से है जिन्हें निर्मित किया जाता है। अब यहाँ पे वही क्वेश्चन को थोड़ा दूसरे तरीके से पूछा गया है, तो इसका ऑप्शन होगा वर्तमान समता अंशधारियों को बिना प्रतिफल के, ऑप्शन सी सही होगा। छियालीस नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि अंश प्रीमियम राशि का उपयोग निम्नलिखित कार्यों के लिए किया जा सकता है। तो अंश प्रीमियम जो सिक्योरिटी प्रीमियम होता है उसका प्रयोग हम पूर्ण बोनस अंशों का निर्गमन करने के लिए कर सकते हैं। अगला कह रहा है कि ऋण पत्रों के निर्गमन पर प्राप्त प्रीमियम को हस्तांतरित किया जाता है। जब डिबेंचर इशू किया जाता है और प्रीमियम पर किया जाता है तो उस प्रीमियम की राशि को कहाँ ट्रांसफर किया जाता है, तो वो पूंजी संचय खाते में ट्रांसफर किया जाता है। अगला है अंशों के प्रकार पूछ रहा है, अंश के प्रकार है, अंश के ये सब प्रकार है। ठीक है, कंपनी के संचालक की स्थिति होती है, बताइए कंपनी का जो संचालक होता है डायरेक्टर, उसकी स्थिति क्या होती है? सब होती है, अभिकर्ता, प्रन्यासी, प्रबंध में सलाह देने वाले साझेदार, सभी तरह होता है। लास्ट पचासवां क्वेश्चन हमारा कह रहा है, देखिए आधा उधर गया आधा इधर गया, उधर छोड़िए इधर ही देखिए। एक सार्वजनिक कंपनी के मामले में कौन सा प्रपत्र तैयार करना रजिस्ट्रार के यहाँ प्रस्तुत करना आवश्यक है? एक पब्लिक कंपनी के मामले में कंपलसरी है कि पार्षद सीमा नियम वो तैयार करें। अब इसके आगे कोई क्वेश्चन नहीं है, इसमें हंड्रेड क्वेश्चन का ये नहीं है, ये केवल पचास क्वेश्चन का है, फिफ्टी क्वेश्चन का है। इस तरह आपका company law का पूरा ढाई सौ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। ढाई सौ क्वेश्चन ये अच्छी तरीके से बार बार आप पढ़ लेंगे तो उम्मीद है कि कुछ काफ़ी क्वेश्चन का आपका हेल्प मिल जाएगा और एक आइडिया पता चल जाएगा कि हमको एक, हमारे एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे क्योंकि ये सारे क्वेश्चन मेमोरी बेस बनाए गए हैं। इसे आप बार बार पढ़िएगा और पढ़ने से काफ़ी हेल्पफुल भी होगा एग्जाम के लिए। ठीक है, और इसी तरह चैनल पर बने रहिए। और एक बार और कहना चाहेंगे कि जो भी हमारा वीडियो देख रहे हैं तो अपने फ्रेंडों में कम से कम प्लीज़ शेयर कर दें। ठीक है, बाय, फिर नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलना है। अब इसका सेकंड पार्ट भी लाएंगे। ठीक है, उसके बाद B R F business relative framework चलेगा, कास्ट अकाउंटिंग चलेगा, बहुत सारे लेक्चर्स अभी आने बाकी हैं, कुछ लेक्चर्स अपलोड हुए हैं, सभी को देखिएगा। ठीक है, ओके बाय, फिर मिलते हैं।